भूटान में विराट कोहली के साथ हुआ कुछ ऐसा की अनुशका ने कहा यह परिवार नहीं भारतिय क्रिकेट कप्तान विराट कोहली का आज 5 नवंबर को जनम दिन है इसके चलते विराट अपनी पतनी अनुशका के साथ भूटान में छुटियां मना रहे हैं अनुशका ने सुमवार रात एक पोस्ट के जरिये यह बताया की कैसे वे और विराट भूटान के लोगों का प्यार देखकर हैरान रह गए भूटान के एक छोटे से गाउं के एक परिवार के साथ एमोशनल मीटिंग का एक सपीरियंस शेर करते हुए अनुशका शर्मा ने बताया की आज उन्होंने 8.5 किलो मीटर का ट्रीक किया और पहार पर बसे एक छोटे से गाउं पहुँचे अनुशका ने बताया की यहां उन्होंने गाय के बच्चे को खाना खिलाया जो चार महीने का है इसके बाद उस घर के मालिक ने हम से पूछा क्या हम ठके हुए हैं और चाय लेंगे उनके कहने पर उस खूबसूरत गर में पहुँचे जहां बहुत ही प्यारी फैमिली ने हमारा स्वागत किया अनुशका ने बताया की हमने इस परिवार के साथ कुछ वक्त बिताया इस बात ने हमी खुशी से भर दिया कि वे लोग कुछ विदिशियों हमारे गाइड के साथ कितने दयालू थे हमसे बिना किसी चीच की उम्मीद के उन्होंने हमारी मदद की अगर जिन्दगी का सही मतलब यही नहीं है तो मैं नहीं जानती फिर क्या है यहर याद हमें हमेशा खुशी देगी बता दे कि बांगलादेश के खिलाफ टीन मैचों की टीड़ सीरीज में विराट कोहली टीम का हिसा नहीं है उन्होंने वरका लोड को थोड़ा कम करने के लिए इस टीड़ सीरीज से ब्रेक लिया है इस सीरीज में विराट की गैर मौजूदगी में रोहित शर्मान टीम की कप्तानी कर रहे हैं